स्वागत आप सभी को शोप्रिया क्याप्चर्स में आज कर वीडियो में हम जानेंगे एक केकरा के बारे में वीडियो एंड तक जरूर देखिए यहाँ पर मैंने लिया है चार केकरा इसको फूल वाला केकरा भी बोलते हैं इसमें में केकरा भी है और फीमेल केकरा भी है इसको बोलते हैं पीमेल केकरा पीमेल केकरा में कूल रहता है एलो कलर या ओरेंज कलर में कूल आया हुआ रहता है यह है मेल केकरा इसको बोलते हैं मेल केकरा दो टाइप कर रहता है मेल केकरा और फीमेल केकरा पाते हम जानेंगे केक्रे को केसी ओपन करते हैं यह केक्रे की पेर, बड़ा वाला पेर को इससे दो चुकरे कात कर दीजिए और केक्रा लेकर उसकी छोट छोट पेर होता है उ हुँ भी लेकर चोटा वाला के end वाला पोचन उनहीं रालना है उसरे साथ में और रहता है, यह वाला नहीं चाहिए, च्ण पोर्चिंस में चाहिए, इसको निकाल देजी, अभी हम क्रेब ओपन करेंगे, दो आख रहता है ना, उसमें एक आख में अपना ऊमिली रखे ओपन करेंगे जिए, इस तरह हम, इसके बाद, पहले हमें, हम क्रेब क खाना रहता है जमा हुआ रहता है उसे औरेंग या ब्राउन कलर देखिए इसको नहीं डालना है इसको निखाल दीजिए इसके बाद जो जो नहीं चाहिए आप देगे जो नहीं डालना है इसको निखाल दीजिए नेकल दीजिए लिए अबी नहीं कर दिजे इसको अभी दुसरा क्रैप मैं दिखाने जा रहे हूं यह है इमेड क्रैप यह औरेंज कलर का इसका फूल रहता है यह ब्राउन में भी रहता है इसको पसंदे और डाल सकता है किसको नहीं पसंदे और मत डाले है जो केकड़ा काया हूँ वह काना रहता है और नहीं डालना है इसको निकाल दीजिए यह कड़वा होता है यह डालेगा तो अका करी या मसला या ट्राई बनाते होना वह मसला अकर कड़वा हो जाएगा इसके लिए नहीं डालना है अब यह केकड़ा कट करके हो चुका है अब यह आपका इसका करी जो भी बनाने बना सके थे थेंक यूँ कर दो कर दो